स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में। देखिए, Uttar Pradesh police constable Reexam 2024 के लिए जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कंप्लीट किया जाएगा। इसके अलावा आप जानते हैं कि इसके पहले हमारी बहुत सारी क्लासेज हो चुकी हैं और बहुत सारी क्लासेज हो रही हैं, क्योंकि गाइज आप एक बात को अच्छे से जानते हो कि मैं डेली आपके लिए मॉडल पेपर करवा रहा हूं और आपके 10 मॉडल पेपर कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना। और मेरे भाई दूसरी बात यह है कि अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक क्लास जो है क्रम के अनुसार मिलती रहे। अब आइए बिना किसी देरी के आज के इस इम्पोर्टेंट बेहतरीन क्लास की शुरुआत करते हैं। इसमें हम UP police constable Reexam 2024 के लिए जीके के क्वेश्चंस को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि बहुत सारे मित्र के मन में ये डाउट्स रहता है कि जीके जो है ये थोड़ा सा कठिन सब्जेक्ट मानते हैं। इस वजह से मेरे भाई मैं अब आपको डेली जीके की क्लास भी देता रहूँगा, क्योंकि आप जानते हो कि आपको मॉडल पेपर तो मिलता है, मॉडल पेपर में जीके, हिंदी, मानसिक अभिरुचि ये सब कुछ होता है, लेकिन अब स्पेशल जीके की क्लास भी मैं आपको देता रहूँगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लेना। चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल से। पहला सवाल है आपके सामने कि संप्रीति युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है। देखिए, संप्रीति युद्धाभ्यास जो है किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है, इसका आंसर आपको बताना है। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा भारत और बांग्लादेश के बीच। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रीति युद्धाभ्यास जो है आयोजित किया जाता है। अक्टूबर 2023 में यह अभ्यास मेघालय की सैन्य छावनी में उमराई में शुरू हुआ था। सैन्य छावनी की जो उमराई है मेघालय में, वहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी संप्रीति युद्धाभ्यास की। कब? 2023 में। और मेरे प्यारे भाई ये 2023 में जो था ये 11वां संस्करण था, यानी कि 11वां संस्करण 2023 में आयोजित किया गया था। और कब आयोजित किया गया था? अक्टूबर 2023 में। राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। संप्रीति युद्धाभ्यास जो है पहली बार कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा 2009 में संप्रीति युद्धाभ्यास जो है ये पहली बार हुआ था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने, यूनेस्को ने दुनिया का सबसे खूबसूरत हवाई अड्डा किसे नामित किया है? यूनेस्को द्वारा दुनिया का सबसे खूबसूरत हवाई अड्डा किसे नामित किया गया है? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, कैम्पेगौड़ा बेंगलुरु। कैम्पेगौड़ा बेंगलुरु जो है ये आपका दुनिया का सबसे खूबसूरत हवाई अड्डा है। देखिए कर्नाटक के बेंगलुरु में यह है, कैम्पेगौड़ा जो हवाई अड्डा है कर्नाटक के बेंगलुरु में है। टर्मिनल 2 में यूनेस्को के इंटीरियर 2023 के लिए इसे विश्व विशेष पुरस्कार भी मिल चुका है। ध्यान रखिएगा आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, आपसे एग्जाम में पूछे जाने की इसकी संभावना है। आगे बढ़ते हैं, 3065 मेगावाट और पार्क क्षमता के साथ देश में शीर्ष राज्य कौन सा है? 3065 मेगावाट और पार्क क्षमता के साथ देश में शीर्ष राज्य कौन सा है?
सही उत्तर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा option number A Rajasthan. A answer आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान आपका जो है ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश कीजिएगा। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा राजस्थान। जबकि अगर आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो इसमें मात्र तीन हज़ार पचास मेगावाट की क्षमता है। अगर यहाँ पे बात की जाए जो अगला स्टेट है यानी कि मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में जो है ये मात्र 2000 मेगावाट है। मध्य प्रदेश में मात्र 2000 है। जबकि कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में नहीं, सॉरी, मध्य प्रदेश में 1000 है और कर्नाटक में 2000 मेगावाट है। ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि बुकर पुरस्कार 2023 किसे मिला है? बुकर पुरस्कार 2023 जो है ये किसे मिला है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे राइट क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा पॉल लिंच को। देखिए बुकर पुरस्कार 2023 जो है पॉल लिंच को मिला है। ये जो हैं पॉल लिंच, ये एक आयरिश लेखक हैं। इनको इनके उपन्यास पैगंबर सॉन्ग के लिए 2023 का बुकर पुरस्कार दिया गया है। आपसे पूछा जाएगा वर्ष 2023 का बुकर पुरस्कार जो है ये किसे दिया गया, तो आप कहेंगे पॉल लिंच को दिया गया। किसके लिए दिया गया, तो इनके नोबेल, जो इनका नोबेल का नाम है वो है पैगंबर सॉन्ग। ठीक है, ये 46 वर्ष के हैं, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और ये पॉल लिंच जो हैं ये बुकर पुरस्कार जीतने वाले पांचवें आयरिश लेखक हैं, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा आप एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो पुरस्कार विजेता हैं इनको कितने रुपए मिलते हैं, तो इनको तिरसठ हज़ार डॉलर रुपए मिलते हैं, यानी तिरसठ हज़ार डॉलर जो है ये इनको मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर पाँच, तीन से छः वर्ष के बीच बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना किसने प्रारंभ की है? तीन वर्ष से छः वर्ष के बीच के बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना किसने प्रारंभ की? सही उत्तर हो जाएगा प्रश्न नंबर पाँच का, ये हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। देखिए तीन से छः वर्ष की आयु के बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना जो है ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा शुरू किया गया है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के ओना टुकारा तिल को जीआई टैग मिला है? ओना टुकारा तिल को जीआई टैग किस राज्य के तिल को मिला है? सही उत्तर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा option number A Kerala. Kerala के ओ, केरल के ओना टुकारा तिल को जीआई टैग मिल चुका है, इसको आप ध्यान रखिएगा, आपसे एग्जाम में ये सवाल पूछा जा सकता है। अगला सवाल है कि हुणों ने भारत पर किसके समय आक्रमण किया था? क्वेश्चन नंबर सात है, हुणों ने भारत पर किसके समय आक्रमण किया था?
देखिए, मैं इसका जो पीछे का बैकग्राउंड है ये पहले बदल देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे मित्र हैं जो कह रहे हैं बैकग्राउंड चेंज कर दीजिए, तो बैकग्राउंड चेंज कर दिया है मैंने। अब ये ब्लैक बैकग्राउंड हो गया है, अब आपके लिए सही होगा। आप रात में क्लास देख रहे हैं तो भी आपके लिए सही है। हुणों ने भारत पर किसके समय आक्रमण किया था? सही आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा गुप्त के समय। देखिए, हुण जो है ये मध्य एशिया से निवास करने वाले एक बर्बर जाति के थे और हुणों का जो पहला आक्रमण है ये गुप्त वंश से संबंधित जो स्कंद गुप्त थे इनके समय में हुआ था। इसको आप ध्यान रखिएगा, आपसे सवाल ये पूछा जा सकता है। राइट हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला है आपके सामने, एकाश्मक रथ का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? एकाश्मक रथ का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? राइट आंसर हो जाएगा option number B, Narasimha Varman प्रथम। एकाश्मक रथ का निर्माण जो है ये नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा करवाया गया और नरसिंह वर्मन प्रथम जो है ये पल्लव वंश के शासक थे, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नरसिंह वर्मन प्रथम जो है ये पल्लव वंश के शासक थे, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा मेरे भाई जो एकाश्मक रथ है इसे धर्मराज रथ के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर सवाल ये पूछा जाए कि धर्मराज रथ या फिर एकाश्मक रथ जो है किसने बनवाया, तो आप कहेंगे पल्लव वंश के शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, आईने ये अकबरी के अनुसार मालवा के किस परमार शासक की राज्यसभा में 500 विद्वान थे? आईने ये अकबरी के अनुसार मालवा के किस परमार शासक की राज्यसभा में 500 विद्वान थे? सही उत्तर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भोज। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका भोज। तो जो भी हमारे गाइस यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं भोज, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए भोज अगर कहा जाए तो ये परमार वंश के शासक थे। भोज जो हैं परमार वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक माने जाते हैं। 1010 से लेकर के 1055 के बीच इनका शासनकाल रहा। तो परमार वंश के शासक जो भोज हैं इनका शासनकाल जो है ये 1010 से 1055 के बीच रहा। और मेरे प्यारे भाई भोज ने जो अपनी राजधानी है ये उज्जैन के स्थान पर धारा को अपनी राजधानी बनाया था। तो भुज जो भोज हैं इन्होंने अपनी राजधानी धारा को बनाया था और भोज जो है ये कवि और विद्वान थे, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है कि किस एक्ट के लिए कहा गया था ना वकील ना अपील ना दलील, ये किस एक्ट के लिए कहा गया था? किस एक्ट के लिए कहा गया था ना वकील ना दलील ना अपील? राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का ये हो जाएगा आपका option number D Rowlatt act के लिए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा option number D Rowlatt act के लिए ये कानून कहा गया था। और रॉलेट एक्ट जो है इसे आप ब्लैक कानून यानी कि काला कानून के नाम से भी जानते हैं, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपके सामने, किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने अपनी केसर ए हिंद की उपाधि वापस कर दी थी? किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने अपनी केसर ए हिंद की उपाधि वापस कर दी थी? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर आप बताएंगे, सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा?
राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असहयोग आंदोलन। देखिए, असहयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने अपनी केसर ए हिंद की उपाधि जो है ये वापस कर दी थी और इसके अलावा जो जमनालाल बजाज हैं इन्होंने अपनी राय बहादुर की उपाधि भी वापस कर दी थी। तो जो महात्मा गांधी हैं इन्होंने अपनी केसर ए हिंद की उपाधि वापस की थी और जो जमनालाल बजाज थे इन्होंने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस की थी, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा अगर कहा जाए तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास और राजेंद्र प्रसाद इन्होंने अपनी वकालत छोड़ दी थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ये किसका कथन है? मेरे शरीर पर हुआ एक एक लाठी का वार भारत में ब्रिटिश साम्राज्यवाद की ताबूत में एक एक कील साबित होगा, ये किसका कथन है? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा पंजाब केसरी के नाम से लोकप्रिय लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय का कथन था, मेरे शरीर पर हुआ एक एक लाठी का वार भारत में ब्रिटिश साम्राज्यवाद की ताबूत में एक एक कील साबित होगा। सही उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर सी। देखिए, 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में साइमन कमीशन के विरोध में उसमें लाठीचार्ज में जो घायल हो गए थे वो थे लाला लाजपत राय, जिन्हें पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। तो तीस नवंबर, 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन का विरोध हुआ और उसी लाठीचार्ज के कारण जो इनका देहांत है ये 17 नवंबर 1928 को हो गया। तो 30 अक्टूबर के बाद 17 नवंबर को इनका जो देहांत है वो हो गया। और इसी समय इन्होंने जो लाठीचार्ज है उसके पश्चात जब सायंकालीन सभा हुई तो उन्होंने ये कहा था कि मेरे शरीर पर लगी हुई लाठी का एक एक प्रहार जो है ये ब्रिटिश साम्राज्यवाद के ताबूत के लिए एक एक कील साबित होगा। एक किताब पढ़ते समय पुस्तक और आंख के बीच आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? एक किताब पढ़ते समय पुस्तक और आंख के बीच आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? राइट हो जाएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके सामने है, एक पुष्प जिसमें नर तथा मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं क्या कहलाता है? एक पुष्प जिसमें नर और मादा दोनों प्रजनन अंग होते हैं उसे क्या कहेंगे? देखो, जब एक ही पुष्प में पुंकेसर यानी नर जननांग एवं स्त्री केसर यानी मादा जननांग दोनों उपस्थित हो तो आप उसे उभयलिंगी पुष्प कहेंगे। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जैसे उभयलिंगी पुष्प के उदाहरण में कहा जाए तो आपका हो जाएगा गुलाब, लीली, सरसों, टमाटर, ये सब आपके जो है सूरजमुखी, ये सब जो है आपके, ये आपके हो जाते हैं उभयलिंगी वाले, उभयलिंगी पुष्प हो जाते हैं। इसके अलावा आम का जो फूल होता है ये भी आपका उभयलिंगी ही में आता है, ठीक है। सेम हो गया, बैगन हो गया, सब आपके उभयलिंगी होते हैं। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है कि कौन सी वाहिकाएं सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों में हृदय की ओर ले जाती हैं?
कौन सी वाहिकाएं सी ओ टू युक्त शरीर, सॉरी, सी ओ टू, सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से हृदय की ओर ले जाती हैं? सही आंसर हो जाएगा शिराएं। Option number B correct answer हो जाएगा। Option number B correct answer आपका हो जाएगा। अब देखिए एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो शिराएं हैं, ये जो शिरा है ये आ, हमेशा आ, मतलब जो अशुद्ध होता है रक्त उसे लेकर जाती हैं, लेकिन एक फुसफुसीय शिरा होता है, ये एकमात्र ऐसा शिरा है जो केवल और केवल शुद्ध रक्त वहन करती है। तो आपसे एग्जाम में ऐसे पूछा जाएगा कि एकमात्र उस शिरा का नाम बताइए जो शुद्ध रक्त वहन करती है, तो आप कहेंगे फुसफुसीय शिरा, इसको आप ध्यान रखिएगा। देखिए फुसफुसीय शिरा जो है ये फेफड़े से शुद्ध रक्त को बाएं अलिंद तक ले जाती है, इसको आप ध्यान रखिएगा। फुसफुसीय धमनी जो है ये एकमात्र ऐसी धमनी है जो अशुद्ध रक्त लेती है, तो फुसफुसीय शिरा जो है ये शुद्ध रक्त लेती है, जबकि फुसफुसीय धमनी जो है ये अशुद्ध रक्त लेती है, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और धमनियों और शिराओं को जो जोड़ने वाली रक्त वाहिकाएं हैं इन्हें आप केशिका कहेंगे, इसको भी आप ध्यान, कोशिका नहीं केशिका कहेंगे, ये केशिका कहेंगे, ठीक है। तो धमनी और शिरा को जोड़ने वाली वाहिका होती है, इसे आप केशिका के नाम से जानते हैं। यहाँ पे राइट होगा आपका ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, किसी चालक तार की लंबाई बढ़ाने का प्रतिरोध पर मान क्या होगा? किसी चालक की तार लंबाई बढ़ाने पर प्रतिरोध का मान क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा जो प्रतिरोध का मान है ये बढ़ जाएगा। Option number B correct answer आपका हो जाएगा, प्रतिरोध का मान जो है ये बढ़ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हरा कपीस का रासायनिक नाम क्या है? हरे कपीस का रासायनिक नाम क्या है? देखो हरे कपीस का रासायनिक नाम पूछा जाएगा तब आप कहेंगे ferrous sulphate, option A right हो जाएगा। फेरस सल्फेट जो है ये हरे कपीस का रासायनिक नाम होता है। अगर यहाँ पे कॉपर सल्फेट की बात करें तो कॉपर सल्फेट जो है ये नीला थोथा का रासायनिक नाम होता है। कॉपर सल्फेट जो है ये नीला थोथा का रासायनिक नाम होता है, जबकि जिंक सल्फेट यहाँ पे जो दिया गया है जिंक सल्फेट ये होता है सफ़ेद थोथे का रासायनिक नाम। तो जिंक सल्फेट जो है ये हो जाएगा सफ़ेद थोथे का नाम, ठीक है, सफ़ेद थोथे या सफ़ेद थोथा का नाम, ओके, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि एक मूल राशि नहीं है? मूल राशियां वह राशियां होती हैं जो अपने आप पे निर्भर हो, यानी दूसरों से आश्रित ना हो, उन्हें आप मूल राशियां कहेंगे। देखिए ताप के अगर यहाँ पे बात की जाए तो ये आपकी एक मूल राशि है, ठीक है। द्रव्यमान की बात करें तो ये भी मूल राशि है। पदार्थ की मात्रा मोल जो है ये भी आपकी मूल राशि है। कुल मिलाकर के अगर मूल राशियों की बात की जाए तो सात मूल राशियां होती हैं, ठीक है। मूल राशियां मैंने बताया वह राशियां हैं जो अन्य किसी राशि पर निर्भर ना हो, उन्हें आप मूल राशि कहेंगे। द्रव्यमान भी आपका होता है, लंबाई भी आपकी हो जाएगी, समय, इसके अलावा पदार्थ की मात्रा, ताप, ये सब आपके जो है ये मूल राशियाँ होती हैं। दिया गया ऑप्शन डी आपका जो है कार्य, ये मूल राशि नहीं है, क्योंकि आप जानते हो कि कार्य जो है ये क्या होता है। कार्य जो है ये गुणनफल होता है किसका, बताइए आप, बताइए पहले इसका आंसर क्या होगा। कार्य जो है किसका गुणनफल होता है, फटाफट बताइए।
देखिए, कार्य जो है आपका ये होता है बल गुणे क्षेत्रफल, यानी न्यूटन मीटर इसका होता है, तो बल गुणे क्षेत्रफल आप कहेंगे। तो मेरे प्यारे भाई बल जो है और क्षेत्रफल इन पे निर्भर करता है कार्य, तो कार्य आपका मूल राशि थोड़ी हुआ, राइट हो जाएगा डी आंसर। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक पूर्णतः स्थलीय सीमा वाला राज्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक पूर्णतः स्थलीय सीमा वाला राज्य नहीं है? राइट आंसर देखो, यहाँ पे अगर कहा जाए छत्तीसगढ़ ये स्थलीय सीमा है, हरियाणा भी स्थलीय है, झारखंड भी स्थलीय है, जबकि दिया गया ऑप्शन डी ओडिशा जो है एक तटीय राज्य है। अगर कहा जाए भारत की जो कुल तटीय सीमा है ये कितनी है, तो भारत की जो कुल तटीय सीमा है ये है पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर, ये भारत की कुल तटीय सीमा है। अगर तटीय सीमा कहा जाए तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, और इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश देखा जाए तो दमन दीव, लक्षद्वीप, पुडुचेरी और इसके अलावा अंडमान निकोबार, ये जो है आपके ये हो जाते हैं तटीय सीमा वाले राज्य और तटीय सीमा वाले केंद्र शासित प्रदेश। स्थलीय सीमा की बात की जाए तो 15,200 किलोमीटर जो है ये भारत की स्थलीय सीमा है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। तटीय स्थलीय कुल मिलाकर के तो बाईस हज़ार सात सौ पंद्रह पॉइंट छः सब जोड़ लिया जाएगा। अगला है आपके सामने, हिमालय का तीसरा सबसे बड़ा शिखर कौन सा है? हिमालय का तीसरा और वो भी सबसे बड़ा शिखर कौन सा है, बताइए। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा Kanchenjunga, option number D correct answer हो जाएगा। देखिए माउंट कंचनजंगा जो है ये हिमालय का तीसरा सबसे बड़ा शिखर है, इसके अलावा विश्व की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी भी है। अगर कहा जाए कंचनजंगा है कहाँ पे, तो ध्यान रखिएगा ये सिक्किम के उत्तर पश्चिम भाग में नेपाल की सीमा पर है, यानी सिक्किम और नेपाल की सीमा के मध्य जो है ये कंचनजंगा स्थित है। ध्यान रखिएगा, आपसे एग्जाम में ये सवाल पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, गंडक नदी निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली से संबंधित है? गंडक नदी निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली से संबंधित है? राइट हो जाएगा गंडक नदी जो है गंगा नदी प्रणाली से संबंधित है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका जो है सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपसे एग्जाम में सवाल अगर ये पूछा जाए कि गंडक नदी कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा गंडक नदी जो है ये नेपाल सीमा के पास तिब्बत से जो धौलागिरी है वहाँ से निकलती है। तो गंडक नदी जो है नेपाल के तिब्बत से धौलागिरी के पास से निकलती है गंडक नदी। ठीक है, और इसके अलावा ये उत्तर प्रदेश बिहार राज्य से बहते हुए पटना के समीप गंगा में जाकर मिल जाती है। और बिहार में वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो है ये गंडक नदी के तट पर ही है। तो बिहार में वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो है ये गंडक नदी के तट पर ही है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत में वेलांचली वन कहाँ पाए जाते हैं? This question is very important guys, फटाफट बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। देखो बेलांचल जो बेलांचली वन है इसे आप कक्ष या फिर मैंग्रोव का वन भी कहेंगे। तो जो बेलांचली वन है, अब आप थोड़ा सा अगर दिमाग लगाओगे तो आसानी से इसका आंसर बता सकते हो।
अब देखो यहाँ पे अगर कहा जाए तो मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल में, लेकिन इसके अलावा ये मुख्य रूप से हमसे नहीं पूछ रहा। अगर ये कहता कि प्रमुखता बेलांचली वन कहाँ पाए जाते हैं, तब आप पश्चिम बंगाल कह सकते थे, लेकिन ये कहा गया कहाँ पाए जाते हैं, तो तमिलनाडु में भी ये पाए जाते हैं, उड़ीसा में भी और पश्चिम बंगाल में भी। दिया गया ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी आपका सही आंसर होगा। इसके अलावा अगर कहा जाए तो केरल में भी ये बेलांचली वन मिलते हैं। इसके अलावा कहा जाए तो आंध्र प्रदेश में भी बेलांचली वन मिलते हैं। इसके अलावा उड़ीसा तो मिलता ही है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने कि दक्षिण अमेरिका का वह देश जो सबसे अधिक देशों के साथ सीमा बनाता है। दक्षिण अमेरिका का वह देश जो सबसे अधिक देशों के साथ सीमा बनाता है, राइट हो जाएगा बी आंसर ब्राजील। देखो ब्राजील दक्षिणी अमेरिका का सबसे बड़ा देश है और दुनिया का ये पांचवा सबसे बड़ा देश है। ब्राजील जो है ये दक्षिण अमेरिका का तो पांचवा देश है ही, सॉरी दक्षिण अमेरिका का तो सबसे बड़ा देश है ही, इसके अलावा ये दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा देश है। ठीक है, आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, भारतीय संविधान के किस भाग को प्रशासकों की आचार संहिता कहा जाता है? इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। सवाल क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस भाग को प्रशासकों की आचार संहिता कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी नीति निर्देशक तत्व को option number C correct answer हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान में उल्लिखित जो डीपीएसपी है, नीति निर्देशक तत्व है, इसे प्रशासकों की आचार संहिता कहा जाता है। नीति निर्देशक तत्व जो है ये आयरिश के संविधान यानी आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नीति निर्देशक तत्व 1935 के अधिनियम के अनुदेशों के समान है और संविधान के भाग चार अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख किया गया है। तो ये भाग चार में है, अनुच्छेद 36 से 51 के बीच नीति निर्देशक तत्व के बारे में बताया गया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ, जो बच्चे नए जुड़े हैं, जो हमारे प्यारे भाई बहन अभी चैनल पे पहली बार आए हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर है। हालांकि जो बहुत दिन से जुड़े हैं वह इस ई बुक के बारे में जानते हैं। ये यूपी पुलिस सीरी एग्जाम के लिए ई बुक है। इस पर सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, मात्र उनतालीस रुपये में अभी आपको मिल जाएगी। ये ई बुक जो है आपको सभी syllabus G K U P G K Hindi math reasoning, ये सारे सिलेबस आपको कवर करते हुए देगी। इसके अलावा मेरे प्यारे भाई इस पर सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ मात्र उनतालीस में आपको ये मिल भी जाएगी। और इसके अलावा एक बात और है कि ये ई बुक जो है आपकी इमेज और कलरफुल के साथ है, ताकि पढ़ने में मज़ा आए और इसके अलावा बोरिंग बिल्कुल भी महसूस ना हो। मैं आपको इसका डेमो पे दिखा देता हूँ। हालांकि जो हमारे प्यारे भाई बहन बहुत पहले से जुड़े हुए हैं वह इस ई बुक के बारे में अच्छे से जानते हैं, लेकिन जो अभी नए आए हैं, चाहे वो हमारे भाई हों या बहन हों, जो नए आए हैं वह अभी नहीं जानते हैं, तो उनको बताना ज़रूरी है। क्योंकि गाइज मैं सोचता हूँ कि हर एक भाई बहन का फ़ायदा हो और जो भी सीरियसली तरीके से तैयारी कर रहे हैं उन सभी तक ये ई बुक जो है पहुँच जाए, ताकि बाद में उनको ये ना सोचना पड़े कि अगर मैं काश पढ़ लेता तो मेरा फ़ायदा भी हो जाता। पूरे 418 पेज की ये ई बुक है।
इमेज कलरफुल के साथ है ताकि पढ़ने में मज़ा आए। पूरे सिलेबस को अच्छे से कवर करती हुई यह ई बुक आपको 60% डिस्काउंट के साथ मात्र थर्टी नाइन रुपये में अभी मिल जाएगी। अगर आप 15 जून से पहले लेंगे तो आपको मात्र उनतालीस की मिलेगी, बाद में अगर आप लेंगे तो इसके लिए आपको नाइन्टी नाइन रुपये पे करना पड़ेगा। इस वजह से अगर आप अभी इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इस दिए गए व्हाट्सअप नंबर eight nine four eight double six seven six five two इस पर आप व्हाट्सएप कीजिएगा, यहाँ से आपको यही बुक मिल जाएगी और इसके बारे में आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। तो आप इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे एक बार मैसेज करके इसकी जानकारी ज़रूर ले लीजिएगा। और मेरे प्यारे भाई, गारंटी के साथ कहा जा सकता है कि अगर आप इसी बुक को एक बार अच्छे से पढ़ लेते हो तो फिर आपको किसी के भी कोई कोर्स की ज़रूरत नहीं है। नंबर को एक बार अच्छे से नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने, भारत में संसदीय सरकार का वास्तविक मुखिया कौन होता है? भारत में संसदीय सरकार का वास्तविक मुखिया कौन होता है? क्वेश्चन नंबर 25 है, बताइए सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। भारत में संसदीय सरकार का वास्तविक मुखिया कौन होता है? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रधानमंत्री। देखिए, भारत में संसदीय सरकार का जो वास्तविक मुखिया है ये प्रधानमंत्री होता है। आर्टिकल नंबर 74 के अनुसार प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्रिपरिषद होगी जो राष्ट्रपति का कार्य संपन्न कराने में परामर्श देगी। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, इस बात से ये निष्कर्ष निकल सकता है कि आर्टिकल 74 के अनुसार जो भारत में संसदीय सरकार का एक वास्तविक मुखिया होता है ये प्रधानमंत्री होता है। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद के तहत शोषण के विरुद्ध अधिकार का प्रावधान किया गया है? देखिए, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये किस अनुच्छेद के तहत है? दिया गया ऑप्शन डी राइट होगा, अनुच्छेद 23। देखिए, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 ये शोषण के विरुद्ध के अधिकार के बारे में बताता है। अनुच्छेद 23 में क्या बताया गया है? मानव दुर्व्यापार एवं बलात्कार पर प्रतिबंध लगाया गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। और मेरे प्यारे भाई, अनुच्छेद 24 में क्या है? 6 वर्ष से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा और इसके अलावा 6 वर्ष तक के 14 वर्ष तक के बच्चों को कोई भी मतलब कारावास में काम नहीं करवाएगा, कोई भी उनसे ज़बरदस्ती काम नहीं करवाएगा। यह है आर्टिकल 24 में। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद में सबसे अधिक योगदान देता है? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद में सबसे अधिक योगदान देता है? सही आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तृतीय क्षेत्र। तृतीय क्षेत्र जो है सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में सबसे अधिक योगदान देता है। तृतीय क्षेत्र जो है इसे आप सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। तो तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। और तृतीय क्षेत्र में कहा जाए तो व्यापार, होटल, रेस्टोरेंट, ये सब आपके जो हैं ये तृतीय क्षेत्र में ही आ जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग राष्ट्रीय आय के आकलन में नहीं किया जाता? देखो, राष्ट्रीय आय के आकलन में किस विधि का प्रयोग नहीं किया जाता इसको आपको बताना है। कुल मिलाकर के कहा जाए तो तीन विधियों का प्रयोग राष्ट्रीय आय के आकलन में किया जाता है। आय विधि, इसके अलावा कहा जाए व्यय विधि और इसके अलावा कहा जाए उत्पादन विधि। तो आय, व्यय और उत्पादन ये तीन विधियां हैं जो राष्ट्रीय आय के आकलन में प्रयोग की जाती हैं। लेखा विधि जो है ये राष्ट्रीय आय के आकलन में प्रयोग नहीं की जाती है। Option number C correct answer आपका हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास किस क्रम के गवर्नर हैं? आपको बताना है शक्तिकांत दास जो है किस क्रम के गवर्नर हैं। देखिएगा, भारतीय रिजर्व बैंक जो है इसकी स्थापना आरबीआई एक्ट 1934 के तहत 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। आरबीआई की स्थापना जो है 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। मेरे भाई आरबीआई के जो शक्तिकांत दास हैं ये किस नंबर के गवर्नर हैं? तो ये हैं 25वें नंबर के। इन्होंने 2018 में 12 दिसंबर 2018 को इन्होंने इसका पदभार ग्रहण किया था। तो वर्तमान में शक्तिकांत दास जो हैं ये 25वें गवर्नर हैं। अगला है सामान्यतः छिपी बेरोजगारी का मतलब क्या है? छिपी बेरोजगारी, छिपी बेरोजगारी को आप प्रच्छन्न बेरोजगारी के नाम से भी जानते हैं। और ये ऐसे लोग या कहा जाए तो ऐसे बेरोजगार जिन्हें यदि खेत या कृषि से निकाल दिया जाए तो भी कृषि से कुल प्राप्त उत्पादन में कोई कमी नहीं होगी। कहने का मतलब यह है कि अगर वो कोई काम धंधा ना करे तो भी उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो उसे छिपी या प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाएगा। तो ऐसे श्रमिक जो ऊपर से देखने में तो रोजगार में लगे रहते हैं पर वास्तव में रोजगार में नहीं होते हैं। कहने का मतलब है कि लगता हो कि वो रोजगार कर रहे हैं लेकिन वो वास्तव में रोजगार नहीं करते हैं, उन्हें कहा जाता है प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत। यानी कि कार्य करने में भी सीमांत उत्पादकता जो है ये शून्य हो। तो यहाँ पर हो जाएगा श्रमिकों की सीमांत उत्पादकता शून्य, डी आंसर आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, थर्टी टू नंबर साथ गायब हो गया, चलो कोई बात नहीं। थर्टी थ्री नंबर सवाल है, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा किस क्षेत्र में होती है? उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा जो है किस क्षेत्र में होती है? राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा पूर्वी मैदानी क्षेत्रों में। पूर्वी मैदानी क्षेत्रों में सबसे अधिक वर्षा होती है। दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। अगला सवाल है थर्टी फोर नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा बुंदेलखंड का एक लोकप्रिय गीत है? आपको बताना है कि इसमें से कौन सा एक बुंदेलखंड का लोकप्रिय गीत है। थर्टी फोर नंबर सवाल है। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी आल्हा। आल्हा जो है आपका ये बुंदेलखंड का एक लोकप्रिय गीत है। इसके अलावा कहा जाए तो फॉग, लाम तेरा, दादरे, गारी, ये सब जो है आपके बुंदेलखंड से ही हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है? भाई वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, क्योंकि आपके लाइक शेयर सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिल पाता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिला करे।
उत्तर प्रदेश के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है? राइट हो जाएगा बांदा में, option number B correct answer हो जाएगा। देखो एल्यूमिनियम का जो अयस्क है ये बॉक्साइट ही होता है। उत्तर प्रदेश के बांदा, चंदौली, ललितपुर इन सभी जिलों में कहा जाए तो ये बॉक्साइट पाया जाता है। एल्यूमिनियम निकालने का काम जो है ये रेणुकूट यानी सोनभद्र में हिंडाल्को कंपनी द्वारा किया जाता है। तो एल्यूमिनियम का जो मतलब निकालने का काम है वो सोनभद्र से होता है, लेकिन एल्यूमिनियम का जो बॉक्साइट है ये कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका बांदा में। अगला है आपके सामने, गणेश शंकर विद्यार्थी के संपादकत्व में प्रताप नामक पत्रिका प्रकाशन उत्तर प्रदेश के किस स्थान से होता था? राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? देखो 1910 में गणेश शंकर विद्यार्थी के संपादकत्व में प्रताप पत्रिका का जो प्रकाशन है ये होता था कानपुर से। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कानपुर। अगला है कि किसके सहयोग से उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना शुरू की गई? उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना किसके सहयोग से शुरू की गई? देखो उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना जो है ये 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू की गई। 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू की गई और उत्तर प्रदेश में जो वानिकी परियोजना है ये विश्व बैंक की सहायता से शुरू की गई थी। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, विश्व बैंक की सहायता से। अगला सवाल 38 नंबर सवाल है, उत्तराखंड राज्य उत्तर प्रदेश के किस भौगोलिक क्षेत्र को अलग करके गठित किया गया? उत्तराखंड राज्य जो है ये किस भौगोलिक क्षेत्र को अलग करके गठित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा पर्वतीय क्षेत्रों को। Option number B correct answer हो जाएगा पर्वतीय क्षेत्रों को। अब आपको मुझे वीडियो के नीचे कमेंट में ये कमेंट करके बताना है कि उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के कितने जिले को काट करके, उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को काट करके उत्तराखंड का निर्माण किया गया है, इसको आप हमें कमेंट में बताएंगे। उत्तर प्रदेश के कितने जिले को काट करके उत्तराखंड का निर्माण किया गया है। ये रहा आपके सामने इसकी आंसर शीट। ये आंसर शीट जो है ये आपको मिल जाएगी Telegram channel exam guruji by arvind sir पर फुल पीडीएफ के साथ। आपको गाइस इसके लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो भाई तो सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी क्लास हो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्योंकि आप इस बात से वाकिफ हैं कि मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं आपकी क्लास ले लेता हूं, इसकी वजह से कोई टाइमिंग फिक्स नहीं है। तो मेरे भाई आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लोगे तो आपको इसका बेनिफिट मिलता रहेगा। बाकी आज की हमारी मेहनत कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके फीडबैक का मुझे इंतजार रहता है। जब आपके अच्छे कमेंट्स आते हैं तो मेरे दिल को और भी सुकून और मेरे दिल को और भी उत्साह मिलती है। इस वजह से मेरे भाई आप वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। आज की इस बेहतरीन लाजवाब बेहतरीन क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं इसके बाद एक और नई बेहतरीन वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जी जान शिद्दत के साथ पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।